हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे व्रत के लिए aloo fry. तो उसके लिए मैं क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए, तो आलू को बॉयल करके मैंने छील के कट कर लिया है। मूंगफली, जीरा, काली मिर्च का पाउडर, हरी धनिया और मिर्च। तो फ्रेंड्स चलने इसको बनाने। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में घी डालेंगे। घी अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद इसमें हम मूंगफली फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। और जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो घी अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम मूंगफली डालेंगे और उसको फ्राई करेंगे। मूंगफली फ्राई हो गया है, अब इसको हम निकाल लेंगे। और इसके बाद इसमें हम जीरा डालेंगे। जीरा अच्छे से पक जाए तो इसके बाद इसमें हम मिर्ची डालेंगे। तो जीरा बहुत अच्छे से पक गया है, अब इसमें मिर्ची डाल देंगे। आलू को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम मैंने स्लो ही रखा है। इसको धीमी आंच में हम 10 मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें हम हाफ स्पून अमचूर पाउडर डालेंगे। इसको डालने से aloo fry का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। और इसके बाद इसमें हम पिसी हुई काली मिर्च डालेंगे। काली मिर्च को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद इसमें हम हरी धनिया, जिसको मैंने धुल के बारीक काट लिया था, इसको मिक्स करेंगे। और इसके बाद इसमें हम नमक डालेंगे। नमक फ्रेंड्स हम सेंधा नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और इसको मिक्स करके हम 2 मिनट तक और अच्छे से भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मैंने आलू को फ्राई कर लिया है। इसके बाद इसमें जो मैंने मूंगफली फ्राई किया था उसको मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसको एक प्लेट में सर्व करते हैं। तो बहुत टेस्टी हमारी aloo fry हुई है। आप इसको व्रत में चाय के साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं आपको aloo fry की recipe कैसी लगी।